हेलो सो टेगनर उसमें आप लोग का स्वागत है और आज इस वीडियो में आप लोग को एसूस के जैनफोन मैक्स प्रो एम वन और शाओमी के रेडमी 6 प्रो के बीच में एक कंपारिशन देने वाला हूँ और आप लोग को बता दूँगा कि इन दोनों स्मार्टफोन में से आप लोग को कौन सा स्मार्टफोन एकदम बैटर देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पे मैं आप लोग को बता रहे हैं कि अभी जो एसूस का जैनफोन मैक्स प्रो एम वन का जो 3GB RAM और 32GB वाला जो वेरिंट वाप लोग को 10,000 पे के अंदर मिलता है जबकि Redmi 6 Pro का जो 3,32 वेरिंट वाप लोग को 11,000 पे के अंदर मिलता है तो यहाँ पे सबसे पहले शिर्वात करते हैं डिजाइन से और यहाँ पे यह बहुत ही सर्प्राइजिंग पार्ट है क्योंके जैनफोन मैक्स प्रो एम बन आपको यहाँ पे कंसिडेरिंग इसमें 5000 अमेच की बैटरी मिलती है इसकी जो थिकने से वो आपको 8.4 mm की मिलती है जबकि Redmi 6 Pro आपको 4000 अमेच की बैटरी मिलती है तो इसकी जो थिकने से वो 8.7 mm की उपर है तो आप देख सकते है कि बैटरी 5000 होने के बावजुद भी उन्होंने अपने फोन की स्विमनेस को मैंटेन किया है एसुस ने तो यह काम मुझे एसुस का काफी सही लेका जबकि Redmi 6 Pro थोड़ा सापको बलकी नजर आता है अगर आप दोनों को पास पास रखते तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर फील आ जाता है यहाँ पर दोनों की अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करता हूँ तो Max Pro M1 में आप लोगको एक मैटल बॉड़ी मिलती है जो काफी अच्छा है काफी डूरेबल है लेकिन Redmi 6 Pro के अंदर जो फिनिशिंग आपको मिलती है वो यहाँ पर प्लास्टिक में मिलती है तो यह त अगर मैं बिल्ड क्वालिटी के बात करता हूँ तो Max Pro M1 आपको वे बेटर देखने को मिलता है considering Redmi 6 Pro के बात करते है यहाँ पर दोनों की डिस्पले की तो यहाँ पर दोनों की अंदर वैसे आपको डिस्पले काफी कमाल का मिलता है Zenfone Max Pro M1 के अंदर आप लोगको 6 इंच की एक Full HD Plus की डिस्पले मिलती है एक IPS LCD डिस्पले है 18-29 का आपको एस्पेक रिशू देती है तो डिस्पले इसका वैसे आपको बहुत ही कमाल का मिलता है वीवी इंगल्स पर आपको बहुत ही सही देखने को मिलता है तो Max Pro M1 का आपको डिस्पले वैसे काफी सही मिलेगा रही बाद Redmi 6 Pro के तो आप लोगों यहाँ पर एक notch वाले display मिलती है Full HD Plus की 5.84 इंच की आपको 19-9 का aspect ratio देता है और इसका भी display वे से आपको बहुत ही कमाल का मिलता है लेकिन एक चीज़ मुझे इसकी बुरी यह लगी कि आप देखेंगे लेफ्ट और राइट में आपको black borders मिल जाते हैं तो यह मुझे थोड़ा सा annoying लगा है जबकि Asus के Max Prime 1 में आपको left और राइट में इतने जादा borders नहीं मिलते हैं तो notch वाले display में अगर आपको left और राइट में borders मिल जाते हैं मेरे पास obviously 3GB RAM और 32GB storage है दोनों का तो दोनों के में वही size वाले variant का comparison आप लोगों करके दे रहा हूँ लेगिन यहाँ पे आप लोग को storage expand करने का dedicated microSD card का slot दोनों के अंदर जो देखने को मिलता है मतलब triple slot मिलता है तो दोनों में आप लोगो 2 SIM card और एक dedicated microSD card लगाने का भी जो वह मौका मिल जाता है यहाँ पे बात करते हैं दोनों के performance की तो यहाँ पे clear clear में आप लोगो winner बता रहता हूँ वो है Asus का Max Pro M1 यहाँ पे Max Pro M1 में आप लोगो snapdragon का 636 वाला processor मिलता है जबकि Redmi 6 Pro में आप लोगो snapdragon का 625 वाला processor मिलता है यह 2 GHz के ओपर clocked है OctaCore वाला Codex A53 पर आपको मिलता है जबकि 636 आप लोगो 1.8 GHz के ओपर मिलता है snapdragon 636 performance की बात करूँ तो बहुत ही कमाल का आपको यह processor मिलता है यह आप लोगो 625 से वे बेटर जो वो देखने को मिलता है GPU की बात करते है तो Zenfone Max Pro M1 में आप लोगो Adreno 509 वाला GPU मिलता है तो आप लोगो snapdragon के 625 के अदर Adreno 506 का GPU मिलता है तो यहाँ पर कोई में बड़ा comparison नहीं का सकता हो clear clear आपके सामने है कि Max Pro M1 का processor आप लोगो Redmi 6 Pro से बेटर देखने को मिलता है यहाँ पर रही बात दोनों फोन की camera की तो आप लोगो दोनों के अंदर पीछी के तरफ dual rear facing camera मिलता है तो Zenfone Max Pro में आप लोगो 13 प्लस 5 मेगापिसल का dual rear facing camera मिलता है F2.2 का aperture मिलता है तो Redmi 6 Pro के अंदर आप लोगो 12 प्लस 5 का dual rear facing camera मिलता है इसमें भी आप लोगो F2.2 का aperture मिलता है और दोनों में आप लोगो Full HD वीडियो recording का मौका मिलता है यहाँ पर अगर मैं honestly अगर आप से कहता हूँ तो मुझे यहाँ पर camera के performance Max Pro M1 के rear facing से काफी सही लगी है और यहाँ पर अगर मैं selfie camera की बात करता हूँ तो यहाँ पर Max Pro M1 में आपको 8 Megapixel की selfie मिलती है और soft LED flash भी मिलता है Redmi 6 Pro में आपको सिफ 5 Megapixel की selfie मिलती है और इसमें कोई flash नहीं मिलता है तो obviously जब आप camera की sample सामने की तरफ देखते है तो मुझे यहाँ पर clear clear Max Pro M1 जो वो better लगा है आप कुद देख लेंगे तो मुझे Redmi 6 Pro थोड़ा सा artificial सा लग रहा है और थोड़ा सा अजीब सा मतलब brightness को ज़्यादा ही दिखा रहा था और यहाँ पर Max Pro M1 थोड़ा सा natural feel आ रहा था तो मुझे यहाँ पर Max Pro M1 का selfie camera थोड़ा सा better लगा है तो camera की मामने में अगर मैं बात करता है तो Max Pro M1 के camera मुझे Redmi 6 Pro से थोड़ा सा better लगा है यहाँ पर बात करते हैं लेकिन आपको यह और भी अच्छा battery backup देगी क्योंकि आप लोगो यहाँ पर stock experience मिलता है मतलब कोई bloatwares नहीं है कोई फालतू का आपको RAM management जैसा कुछ scene जो देखने को नहीं मिलेगा यहाँ पर Redmi 6 Pro में आपको Mi UI मिलता है तो इसमें आपको बहुत सारे bloatwares मिलते है अभी recently इतने सारे advertisement उन्होंने अपनी UI में घुसर दिये तो मुझे बहुत ही अजीब लग रहा था और मैंने जब phone को boot किया तो सबसे पहला advertisement मुझे सब्वे surfer का सामने जो दिखाए दिया तो मैंने तुरण screenshot लिए और आप अपने स्क्रीन पर देख सकते है यह वाला गंदास advertisement मुझे यहाँ पर सामने आ चुका था तो यहाँ पर Redmi 6 Pro का आपको 4000 की बैटरी मिलते है लेकिन इसका UI बहुत ही अजीब सा है तो मुझे लगता है कि इसको तुरा सा चेंज करना चाहिए उनको यहाँ पर आप लोगो Zenfone Max Pro में stock experience मिल रहा है Android 8.1.0 पर 0 पर तो मेरे साब से experience आपको यहाँ पर काफी अच्छा होगा यहाँ पर मैं कुछ additional features की बात करता हूँ इन दोनों phones की तो आप लोगो 4G वोल्टी दोनों के अंदर जो देखने को मिलता है प्लस आपको दोनों में fingerprint scanner और face unlock मिलता है दोनों ही बहुत ज़्यादा fast है तो में यहाँ पर कोई comparison नहीं कर सकता हूँ लेगे नहीं आप लोगो Max Pro M1 में एक और additional feature मिलता है जो आपके audio quality के और enhance कर देता है वतलब एक amplify कर देता है कुछ ऐसा ही में कहूंगा आपको यहाँ पर Max box मिलता है इसके अनरा आप अपने phone को जब dock करते तो आपकी audio को और भी स्यादा speaker काफी loud हो जाता आपको इसलता है कि हाँ बहुत अच्छा stereo experience आपको यहाँ पर मिलता है तो यह एक additional feature आपको speaker की मामले में Max Pro M1 में मिलता है जो Redmi 6 Pro में आपको देखने को नहीं मिलता है तो मेरे साब से अगर मैं finally conclusion की बात करता हूँ तो Max Pro M1 considering 1000 और और सस्ता मिल रहा है Max Pro M1 मुझे यहाँ पर way better लगा है compared to Redmi 6 Pro के तो यहाँ पर कोई partiality नहीं है कोई hate नहीं है कुछ नहीं है जो था आपके आखों के सामने था मैंने clearly specs को compare कर दिया मैंने आप लोगो camera के samples दिखा दिया performance की बता दिया display की quality भी बता दिया हर एक चीज़ में आप लोग यहाँ पर सामने रखे बता दिया कि दोनों में साप लोग को कौन सा better मिलता है और यह तो आपको 1000 रुपे और भी कम जो हो देने पड़ते तो यही थी मेरी comparison दोनों की बीच में आप मुझे comment करके बता है कि आप लोग को क्या लगता है कि दोनों में साप लोग को कौन सा phone better लगता है तो आप लोग अपने इसाप से भी decide कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आप ज़रू से इस वीडियो को like करिए और मैं future में ऐसी comparison videos लाता हूँगा और आप लोग को ऐसे ही update करता हूँगा मिलते हैं आप से लिए दो में एकना विडियो को साथ तिले नवीगरेट दे और अल्वेस कीप smiling